नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार में शराबबंदी कानून लागू है, लेकिन शराब तस्करों के हौसले अभी भी नहीं कमजोर दिखाई दे रहे हैं। यही कारण है कि कानून लागू होने के बावजूद अभी भी भारी मात्रा में शराब तस्कर पकड़े जा रहे हैं। इतना ही नहीं, इन तस्करों के साथ साथ मद्य निषेध कानून का उल्लंघन के मामले में अब तक कई वाहनों की जब्ती भी हुई है, जिसको कि अब विभाग बेहद ही कम कीमत पर नीलाम कर रहा है। इसको लेकर विभाग के अपर मुख्य सचिव द्वारा DM को पत्र लिखकर जरूरी दिशा निर्देश भी जारी कर दिया गया है। अप्रैल 2016 में शराबबंदी कानून लागू हुआ था। उस समय से लेकर अब तक में लगभग पचपन हजार वाहनों को कानून का उल्लंघन किए जाने के आरोप में जब्त किया गया है। इसमें से 9,706 वाहनों की नीलामी की जा चुकी है। वाहनों की नीलामी से करीब बासठ करोड़ के राजस्व की वसूली भी हुई है। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए विभाग की तरफ से सभी जिलों के DM को जब्त वाहनों की नीलामी के काम में तेजी लाने का निर्देश दिया गया है। इसको लेकर हाल ही में वरिष्ठ अधिकारी के के पाठक की तरफ से पत्र में लिखा गया कि वाहनों की नीलामी के लिए खरीदार न मिलने की स्थिति में नीलामी के मूल्य को कम करना होगा और इस स्तर तक कम किया जाएगा कि लोग नीलामी में प्रक्रिया में भागीदारी ले और ऐसे वाहनों को खरीद सके। बाजार दर पर वाहन की नीलामी किए जाने पर खरीदार नहीं मिलेंगे। ऐसे में लोग नीलामी में नहीं बल्कि बाजार से ही वाहन की खरीदारी करेंगे। उत्पाद अधिनियम के तहत राज्य जब्त वाहनों की नीलामी राजस्व संग्रह के लिए नहीं बल्कि दंड स्वरूप की जाती है। इसके अलावा निर्देश जारी करके ये भी कहा गया है कि अगर तीन बार नीलामी की नोटिस करने और फिर कीमत में कमी करने के बावजूद भी वाहन नीलाम नहीं होते हैं तो उसे जैसा है उसी रूप में नीलाम कर दिया जाए। विभागीय जानकारी के अनुसार जब्त वाहनों में आधे से अधिक दो पहिया वाहन है। आंकड़ों के मुताबिक मद्य निषेध और उत्पाद विभाग द्वारा 10,736 वाहन जब्त किए गए हैं। इसमें 6,560 दो पहिया वाहन हैं, जबकि तीन पहिया, चार पहिया और ट्रक समेत अन्य वाहनों की संख्या चार हजार एक सौ छिहत्तर है। जानकारी के अनुसार साल 2021 में अक्टूबर महीने तक दो हजार आठ सौ सतासी वाहन जब्त किए गए हैं, जिसमें 1630 दो पहिया और बारह सौ सत्तावन अन्य वाहन हैं। पिछले दो महीने में मद्य निषेध और उत्पाद विभाग द्वारा अक्टूबर नवंबर महीने में शराब तस्करी में शामिल होने के आरोप में 500 से अधिक गाड़ियों को जब्त किया गया। इसमें 125 से अधिक कार और चार पहिया गाड़ियां थीं, जबकि करीब 50 ट्रक जब्त किए गए थे।
जब्त वाहनों में दो पहिया वाहनों की संख्या लगभग 300 थी। तीन पहिया वाहन भी 50 के करीब जब्त किए गए हैं, जिसके बाद शराब तस्करों पर तो प्रतिबंध लगाने की पहल तो की ही जा रही है, साथ ही साथ अब गाड़ियों की नीलामी भी तेजी से की जा रही है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।